बेगूसराय के साहेबपुर कमाल में बूढ़ी गंडक नदी पर बना पुल बीच से टूट गया है। रविवार सुबह पुल टूटकर पानी में समा गया है। नौ सालों से इस पुल का काम चल रहा था। इस पुल का अभी उद्घाटन भी नहीं हुआ था। तेरह करोड़ की लागत से इसे बनाया गया था। दो दिन पहले गुरुवार को इसके पिलर नंबर दो तीन के बीच दरार देखी गई थी। इसके बाद से इसके इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई थी और रविवार को यह टूटकर नदी में समा गया। पुल के धंसने और गार्डर में दरार की सूचना मिलते ही Ballia SDO Rohit Kumar, SDPO Kumar Veer Dhirendra, CO Satish Kumar Singh, CI Akhilesh Ram एवं स्थानीय थाना के पुलिस दल बल के साथ पहुंच स्थिति का जायजा लेने पहुंचे थे। तुरंत पुल के दोनों तरफ चौकीदार की तैनाती करने के साथ ही पुल के दोनों तरफ बैरिकेडिंग कर सभी तरह के वाहनों के परिचालन पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई थी। स्थानीय लोगों का मानना है कि इसे संयोग कहें कि अब तक इस पर किसी भारी वाहन का परिचालन शुरू नहीं किया जा सका है, वरना किसी बड़ी घटना से इनकार नहीं किया जा सकता था। रहुआ पंचायत के मुखिया सुबोध कुमार सिंह उर्फ मुन्ना सिंह ने बताया है कि आहोक घाट सहित विष्णुपुर, आहोक, रजौड़ा, गोविंदपुर, खारदियारा आदि गांव के लोगों के लंबे समय से उठ रहे मांग के बाद साल 2012-13 में इस गंडक नदी पर पुल निर्माण को लेकर स्वीकृति मिली थी, जिसके निर्माण का जिम्मा मां भगवती कंस्ट्रक्शन को मिला था। पुल की जांच के लिए शनिवार को इंजीनियर की विशेष टीम भी बुलाई गई थी, बावजूद पुल को बचाया नहीं जा सका। आपको जानकर हैरानी होगी कि महज पाँच साल पहले ये पुल बनकर तैयार हुआ था। मां भगवती कंस्ट्रक्शन बेगूसराय ने एक हजार तीन सौ चौवालीस दशमलव तीन दो लाख की लागत से तेईस फरवरी 2016 से इसका निर्माण कार्य शुरू किया था और महज एक साल बाद 22 अगस्त 2017 को ये पुल बनकर तैयार हो गया था और आज पाँच साल बाद ये पुल टूटकर दो हिस्सों में बढ़ चुका है। इस पुल के टूट जाने के कारण इलाके के बीस हजार से ज्यादा लोग प्रभावित होंगे। खासकर किसान लोगों को काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि मवेशियों का चारा के लिए यह पुल काफी कारगर साबित हो रहा था। वहीं इसका खामियाजा अब यहाँ के छात्र छात्राओं और बीमार पीड़ित लोगों को भी भुगतना पड़ेगा। स्थानीय लोगों का कहना है कि गंडक नदी पर यह पुल बनने के बावजूद भी वाहनों के आवागमन पर रोक थी। यह मार्ग अवरुद्ध रहने के कारण यहाँ के लोगों को मुख्य मार्ग एन एच इकतीस तक पहुँचने के लिए एकमात्र बांध मार्ग से ताड़ करना पड़ता था। उमेश नगर के रास्ते ननको मंडल टोला तक लंबा और घुमावदार सफर तय करना पड़ता था। सुलभ सड़क नहीं रहने के कारण यहाँ तक कोई सवारी गाड़ी नहीं चलती थी। मालूम हो कि काफी लंबे समय से उठ रही मांग के बाद साल 2012-13 के तत्कालीन विधायक सह बिहार सरकार के समाज कल्याण मंत्री परिवहन अमानतुल्लाह की पहल पर बूढ़ी गंडक नदी पर इस पुल के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई, जो बनकर तैयार था।